हेलो दोस्तों, welcome back to Affair with Business। मैं हूं सीए राहुल सिंह। आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने जा रहे हैं GST के कुछ MCQ क्वेश्चंस। हम क्वेश्चंस भी डिस्कस करेंगे और साथ में उस क्वेश्चन से रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट होगा उसको भी डिस्कस करेंगे, जिससे कि ये वीडियो जो आपका है वो प्रैक्टिस क्वेश्चंस का तो होगा ही, प्रैक्टिस के साथ में आपका एक क्विक रिवीजन भी होता जाएगा। इसके साथ में अगर आप कॉमर्स से रिलेटेड कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारा app Affair with Business download कर सकते हैं। वहां से कॉमर्स से रिलेटेड वेरियस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की complete classes with PDF notes जो प्रिंटेबल फॉर्मेट में होता है अवेलेबल है। आप ऐप डाउनलोड करके एक बार कोर्स जरूर चेक करें। चलिए हम अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, where and when GST was first implemented? GST को पहली बार कब और कहां लागू किया गया था? तो GST सबसे पहले किस देश में आया? फ्रांस के अंदर। सबसे पहले GST कहां आया है? फ्रांस के अंदर। कब आया? 1954 के अंदर। ठीक है, तो यूएसए आपका सही आंसर नहीं है, चाइना नहीं है, इंडिया भी नहीं है, फ्रांस आपका सही आंसर होगा। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? डी। इंडिया में 2017 में, बिल्कुल 2017 में इंडिया के अंदर आया, लेकिन वो पहली बार नहीं था। इंडिया के अंदर 1 जुलाई 2017 से GST लागू हुआ, बट वो फर्स्ट टाइम नहीं था वर्ल्ड में। वर्ल्ड में सबसे पहले कहां आया? फ्रांस के अंदर GST आया। ठीक है, चलिए दूसरा क्वेश्चन है आपका, GST in India has been introduced from. Bharat के अंदर GST कब से लागू किया गया? तो भारत के अंदर GST जो है वो लागू किया गया कब से? एक जुलाई, फर्स्ट ऑफ जुलाई 2017 के अंदर, पूरे भारत के अंदर। लेकिन जम्मू एंड कश्मीर के अंदर, जम्मू कश्मीर के अंदर 1 जुलाई से नहीं बल्कि कब से लागू किया गया? 8 जुलाई से। तो ये चीज आप ध्यान रखेंगे। भारत के अंदर सभी स्टेट्स में तो 1 जुलाई से लागू कर दिया गया था, बट जम्मू कश्मीर के अंदर क्योंकि वहां पे उस टाइम पर जब GST आया था वहां पर उनका अलग कॉन्स्टिट्यूशन था कि जब तक वहां की स्टेट असेंबली किसी एक्ट को रेटिफाई नहीं करती है तब तक वो लागू नहीं होगा, तो वहां पर थोड़ा सा डिले हुआ। कब? 8 जुलाई से लागू हुआ। ठीक है, चलो तो आपका यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, GST GST is firstly recommended by. सबसे पहले GST की अवधारणा या GST के बारे में किसने बोला था? Subramaniam task force, Chidambaram task force, Kelkar task force, Jaitley task force. तो सबसे पहले GST के बारे में केलकर केलकर टास्क फोर्स ने इसके बारे में बताया था कि हमें इनडायरेक्ट टैक्स के अंदर GST लाना चाहिए। सही आंसर क्या है? सी। अच्छा, आपसे एक क्वेश्चन है कि जब GST आया उस समय भारत के फाइनेंस मिनिस्टर कौन थे, वित्त मंत्री कौन थे? जेटली जी थे, ठीक है ना। तो GST लेकर तो जेटली जी आए थे, बट सबसे पहले इसकी अवधारणा किसने दी थी? केलकर टास्क फोर्स ने दी थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका, what kind of tax, what kind of tax is GST called as. GST को किस तरह का टैक्स कहा जाता है, किस तरह का कर कहा जाता है? Movement basis, destination basis, origin based tax या नन ऑफ द अबव। तो जो GST है वो क्या है? एक गंतव्य आधारित कर है, डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है। डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स का मतलब होता है कि अल्टीमेटली जो टैक्स का रेवेन्यू है वो कौन सा स्टेट कलेक्ट करेगा? जहां पे goods at last ultimately consume हो रहा है या गुड्स की जहां पे डेस्टिनेशन है, जहां गुड्स जा रहा है। जैसे सपोज करिए मध्य प्रदेश का व्यापारी है, है ना, मध्य प्रदेश में होलसेलर है, ये सपोज करिए होलसेलर है, इसने माल बेचा किसको? रिटेलर को। रिटेलर कहाँ का है? उत्तर प्रदेश का है। और फाइनली इस रिटेलर ने गुड्स कस्टमर को बेचा। यहां पर गुड्स फाइनली कहां जा रहा है? उत्तर प्रदेश के अंदर। कहां कंज्यूम हो रहा है? उत्तर प्रदेश के अंदर। तो इस गुड्स का जो एसजीएसटी वाला पोर्शन होगा वो किस, कौन सी गवर्नमेंट को मिलेगा? यूपी गवर्नमेंट को। मतलब इस पर जो एसजीएसटी कलेक्ट करेगा वो कौन कलेक्ट करेगा? उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट कलेक्ट करेगी, ठीक है ना। वहीं अगर ये ओरिजिन बेस्ड टैक्स होता, जैसे value added tax origin based tax था, तो उस केस में फिर कौन कलेक्ट करता? मध्य प्रदेश, जहां से गुड्स ओरिजिन हो रहा होता, जहां से गुड्स का उदय हो रहा होता। बट क्योंकि GST एक डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है, तो अल्टीमेटली जहां जिस स्टेट के अंदर आपका गुड्स कंज्यूम होगा, फाइनली जाएगा, वह स्टेट फाइनली टैक्स कलेक्ट करेगी, ठीक है। चलिए, तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? बी, गंतव्य आधारित कर है। नेक्स्ट है आपका, which article of constitution outlines the composition and function of GST council. तो देखो GST के अंदर GST काउंसिल, जो GST परिषद है वो महत्वपूर्ण रोल निभाती है। कैसे? GST के अंदर अगर कोई भी चेंजेस करने हैं GST एक्ट के अंदर, कोई रेट नया लाना है, कोई एग्जम्पशन देना है, किसी भी तरह का कोई चेंज करना है, तो वो GST काउंसिल की रिकमेंडेशन के बाद होता है, है ना, ये आप सबको पता है। GST काउंसिल के बारे में इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के कौन से आर्टिकल में बताया गया है? तो वो बताया गया है आर्टिकल 279 ए। कौन से अनुच्छेद में? दो सौ उन्यासी ए के अंदर बताया गया है। ठीक है, तो सही आंसर क्या होगा आपका? डी। अब देखो कॉन्स्टिट्यूशन की बात हुई है तो GST से रिलेटेड कुछ और चीजें देख लेते हैं। तो GST लाने के लिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट, अमेंडमेंट किया गया था, कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज किया गया था। कौन सा अमेंडमेंट किया गया था GST लाने के लिए? तो हंड्रेड एंड फर्स्ट, एक सौ एकवां संविधान संशोधन करके GST भारत में लाया गया। याद रखेंगे, याद रखेंगे आप। कौन सा संविधान संशोधन? एक सौ एकवां। इसके बाद एक सौ एकवें संविधान संशोधन के थ्रू तीन आर्टिकल जोड़े गए। एक था आर्टिकल 246 ए, है ना। अगर क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि GST लगाने की पावर कौन सा अनुच्छेद देता है केंद्र और राज्य सरकारों को, तो इसका आंसर है आर्टिकल 246 ए। फिर एक और आर्टिकल है आर्टिकल 269 ए। 269 बेसिकली इंटर स्टेट सप्लाई के केस में आईजीएसटी जो लगता है वो इसी आर्टिकल के थ्रू शक्ति आती है कि जो इंटर स्टेट सप्लाई होगी, इंटर, एक राज्य से दूसरे राज्य के बीच वाली, उसमें उससे रिलेटेड जो रूल्स हैं कि कौन सी सप्लाई को हम इंटर स्टेट मानेंगे, उसका प्लेस ऑफ सप्लाई क्या होगा, उससे रिलेटेड रूल्स बनाने की शक्ति केंद्र सरकार के पास है। और वो केंद्र सरकार के पास शक्ति कहां से आती है? आर्टिकल 269 ए के थ्रू। ठीक है, तो 246 ए GST लगाने की शक्ति देता है, आईजीएसटी से रिलेटेड रूल्स बनाने की शक्ति 269 ए देता है, और 279 ए शक्ति देता है GST काउंसिल की। ठीक है ना, तो बहुत सारे ए ए हो गए, 246 ए, दो सौ उनहत्तर ए और दो सौ उन्यासी ए। याद रहेगा एग्जाम के लिए। कौन सा संविधान संशोधन था? एक सौ एकवां आर्टिकल 246 ए GST लगाने की शक्ति देता है। ठीक है ना, और हमारा सही आंसर क्या था? डी। क्लियर है? चलो next, which of the following is are correct about GST? GST के बारे में कौन सी बात सही है? GST is a destination based tax, गंतव्य आधारित कर है। बिल्कुल GST एक गंतव्य आधारित कर है। Quorum of GST council should be 50%। GST council की कोरम जो होती है वो 50% से पूरी होती है, तो बिल्कुल।
GST काउंसिल की मीटिंग के अंदर जी, अच्छा GST काउंसिल के मेंबर कौन होते हैं, सदस्य कौन होते हैं? हर स्टेट के फाइनेंस मिनिस्टर, है ना। तो 50% लोग जब इकट्ठा होते हैं तभी माना जाता है कि कोरम पूरा है, पर्याप्त लोग हैं, मीटिंग को आगे बढ़ाया जाए, ठीक है ना। तो ये दोनों स्टेटमेंट सही हैं आपके, है ना। तो बोथ ए एंड बी आपका सही आंसर हो जाएगा। अच्छा एक चीज और, 50% से कोरम पूरा होता है। आप मुझे बताओ GST के अंदर डिसीजन कितने परसेंट मेजोरिटी से लिया जाता है? ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि आपका जो GST काउंसिल के अंदर अगर कोई डिसीजन लेना है तो कितने वोट फेवर में पड़ने चाहिए, ठीक है। 50% मतलब वन हाफ या टू थर्ड या थ्री फोर्थ, कितने पड़ने चाहिए आप बताओगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following functions are performed by goods and service tax network। तो देखो GST के अंदर जो भी उसका इंफ्रास्ट्रक्चर है, IT से रिलेटेड जो भी काम होगा वो सारा का सारा कौन देखता है? GST and goods and service tax network. उसी ने GST की वेबसाइट बना रखी है, उसी के थ्रू सारे काम होते हैं, चाहे वो GST के अंदर रजिस्ट्रेशन का काम हो, चाहे वो रिटर्न फाइल करने का काम हो, नोटिस भेजने का काम हो, ऑर्डर का हो, पेमेंट का हो, ये सारे काम किसके थ्रू होते हैं? Goods and service tax network के थ्रू होते हैं, ठीक है ना। तो देखो क्वेश्चन है कि कौन कौन सी ड्यूटीज जीएसटीएन के थ्रू की जाती हैं। ये जीएसटीएन एक एनजीओ है, नॉन गवर्नमेंट और सॉरी एनपीओ है, नॉन प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन, ध्यान रखना। फैसिलिटेटिंग रजिस्ट्रेशन, बिल्कुल रजिस्ट्रेशन का काम इसके थ्रू होता है। Computation and settlement of IGST, ये भी इसी थ्रू होता है। Matching of tax payment detail with banking network, बिल्कुल ये भी इसी थ्रू होता है। और ऑल ऑफ the above. सो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? D, all of the above. सारा GST का एडमिनिस्ट्रेशन वाला काम जीएसटीएन पोर्टल के थ्रू ही होता है, ठीक है। Next, IGST is payable when the supply is. तो देखो GST के अंदर जो टैक्स के कंपोनेंट है वो चार कंपोनेंट है। एक है आईजीएसटी, दूसरा सीजीएसटी, तीसरा एसजीएसटी, चौथा यूटीजीएसटी, ठीक है। ये चार कंपोनेंट है। ये वाले कहां पे लगते हैं? यूटीजीएसटी और एसजीएसटी को मैं एक ही मान रहा हूं, है ना। यूनियन टेरिटरी के अंदर यूटीजीएसटी और एसजीएसटी लगता है आपका स्टेट के अंदर। यहाँ पे एक भी एक ट्विस्ट है अगर आपको याद हो तो, अगर किसी यूनियन टेरिटरी की क्या है स्टेट लेजिस्लेचर भी है, उनकी विधानसभा भी है, तो वहां एसजीएसटी लगता है, यूटीजीएसटी नहीं लगता है। जैसे दिल्ली, तो दिल्ली के अंदर उनकी विधानसभा है, है ना, तो चूंकि स्टेट लेजिस्लेचर है तो वहां पे एसजीएसटी ही लगता है। और बाकी यूटीजीएसटी जहां पे स्टेट लेजिस्लेचर नहीं है वहां पर आपका यूटीजीएसटी लगता है। अब अगर इंटर स्टेट सप्लाई है, इंटर स्टेट सप्लाई का मतलब क्या है? एमपी के अंदर ही एमपी टू एमपी हो रहा है, या कोई यूनियन टेरिटरी है वहां पे हो रहा है, लद्दाख से लद्दाख में अंदर हो रहा है, तो सीजीएसटी और एसजीएसटी लगेगा। लेकिन अगर इंटर क्या है, इंटर स्टेट है, इंटर स्टेट, इंटर स्टेट का मतलब क्या हुआ? एक राज्य से दूसरे राज्य, एमपी यूपी, एमपी Jammu and Kashmir state, sorry union territory. तो अगर दो स्टेट के बीच में ट्रांजैक्शन हो रहा है तो वहां पे क्या लगता है, आईजीएसटी लगता है। कब? इंटर स्टेट सप्लाई के केस में, ठीक है ना। तो चलो आईजीएसटी कहां पे लगता है, इंटर स्टेट सप्लाई के केस में। इंटर स्टेट में सीजीएसटी एसजीएसटी लगेगा, इंट्रा यूटी के केस में सीजीएसटी लगेगा और यूटीजीएसटी लगेगा, ठीक है ना। तो आपका सही आंसर यहां पर क्या होगा, ए, है ना। चलो next, what kinds of taxes are subsumed under GST? GST के अंदर कौन कौन से टैक्सेस को शामिल कर दिया गया? तो देखिए GST के अंदर जितने भी इनडायरेक्ट टैक्सेस थे उन सभी को शामिल कर दिया गया, चाहे वो सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी हो, स्टेट टैक्स हो, या स्टेट वैट या सेल्स टैक्स हो, या सेंट्रल सेल्स टैक्स हो, या सर्विस टैक्स हो, इन सबको GST के अंदर शामिल कर दिया गया है। तो इन सभी टैक्सेस को GST के अंदर शामिल कर दिया गया है, है ना। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, डी। लगभग सत्रह प्रकार के टैक्स को GST के अंदर मर्ज कर दिया गया है। एक टैक्स का नाम इंटरटेनमेंट टैक्स, ठीक है, entertainment tax by local body, by local body, जैसे आपका नगर निगम, नगर पालिका, ये अगर कोई इंटरटेनमेंट टैक्स लगा रहे हैं तो उसको GST के अंदर शामिल नहीं किया गया है, वो अभी भी वो लगा सकते हैं। तो ये ध्यान रखना एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है कि इंटरटेनमेंट टैक्स वो भी कौन सा वाला, स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट लगा रही है तो वो तो GST के अंदर चला गया, अगर कोई लोकल बॉडी लगा रही है तो उस इंटरटेनमेंट टैक्स को GST के अंदर शामिल नहीं किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following goods will not be covered under GST? कौन सा गुड्स है जो GST के अंदर कवर नहीं है? तो देखिए GST के अंदर कौन कौन से गुड्स को नहीं लिया गया है। एक तो नेचुरल गैस, ध्यान रखना मैं नेचुरल गैस बोल रहा हूं, डीजल, पेट्रोल, इनको GST से बाहर रखा गया है। आपका लीकर फॉर ह्यूमन कंजम्पशन, जो इंसान शराब पीता है, हम लोग मतलब हम लोग नहीं, जो शराब इंसान पीते हैं उस पर उसको GST से बाहर रखा गया है। और आपका aviation turbine fuel fuel ATF को भी GST से बाहर रखा गया है। तो ये पांच आइटम है जो GST से बाहर है। नेचुरल गैस हो गया, डीजल हो गया आपका, पेट्रोल हो गया, इसके बाद लीकर फॉर ह्यूमन कंजम्पशन हो गया, मानव के उपयोग वाला शराब, और एविएशन टरबाइन फ्यूल एटीएफ, इन चीजों को GST से बाहर रखा गया है। तो देख लो कौन कौन से हैं इसमें। कुकिंग गैस पे ध्यान रखना, जो आप घर के अंदर एलपीजी यूज करते हो उसमें GST है, उस पर GST लगता है। तो कुकिंग गैस और नेचुरल गैस में अंतर है, है ना। जो नेचुरल गैस होती है मीथेन, जो जमीन से निकलती है ना, उस पर GST नहीं है, बट जो आपके किचन के अंदर एलपीजी यूज होता है, जो सिलेंडर यूज होता है, उस पर GST है। घरेलू सिलेंडर पर पांच परसेंट GST और कमर्शियल वाले पे अठारह परसेंट GST लगता है, ठीक है ना। तो ध्यान रखेंगे कुकिंग गैस पर GST है, ठीक है, डीजल पर नहीं है, लीकर फॉर ह्यूमन कंजम्पशन पर नहीं है। तो बोथ बी एंड सी आपका सही आंसर हो जाएगा। इन दोनों आइटम पर GST नहीं है और इनके साथ में नेचुरल गैस पर नहीं है, एविएशन टरबाइन फ्यूल पर नहीं है और पेट्रोल पर GST नहीं है, बट कुकिंग गैस पर है, ध्यान रखना। कुकिंग गैस को नेचुरल गैस से कंफ्यूज मत करना, क्लियर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the item the item which will be taxable both under current central excise law and GST even after the implementation of GST Act. कौन सा ऐसा आइटम है जिस पर GST भी लगता है और सेंट्रल एक्साइज भी लगता है? तो यह है टोबैको प्रोडक्ट, जो सिगरेट वगैरह है ना, उस पर सेंट्रल एक्साइज भी लगता है और GST भी लगता है, दोनों टैक्स लगाए जाते हैं, जिससे वो चीजें महँगी रहे, लोग कम पिए, लेकिन लोगों का तो क्या है, हम तो पियेंगे ही पियेंगे। एनीवे, हमारे काम की चीज क्या है कि टोबैको और टोबैको प्रोडक्ट्स पर क्या है, एक्साइज ड्यूटी भी लगता है, सेंट्रल एक्साइज भी लगता है और आपका GST भी लगता है। तो सही आंसर क्या हो गया, सी। मोटर स्पिरिट मतलब पेट्रोल, तो पेट्रोल पर GST नहीं लगता है, सेंट्रल एक्साइज तो लगता है। और अल्कोहल फॉर ह्यूमन कंजम्पशन मतलब दारू पर तो GST नहीं लगता है, है ना। और नेचुरल गैस पर भी GST नहीं लगता है। आपका एक बचा एक ही C, tobacco and tobacco products. Next, the charging section of CGST. CGST का चार्जिंग सेक्शन कौन है? सेक्शन नाइन है, सही आंसर ए हो जाएगा। चार्जिंग सेक्शन का मतलब क्या होता है, जिस सेक्शन के थ्रू GST लगाया जाता है तो वो होता है आपका चार्जिंग सेक्शन। या कोई भी टैक्स जिस धारा में ये लिखा होता है कि हाँ ये टैक्स इस घटना के घटित होने पर लगाया जाएगा, उसको हम चार्जिंग सेक्शन बोल देते हैं। इनकम टैक्स के अंदर भी चार्जिंग सेक्शन है और GST के अंदर भी चार्जिंग सेक्शन है, ठीक है ना। सो GST के अंदर सीजीएसटी की सेक्शन नाइन क्या है आपका, सेक्शन नाइन चार्जिंग सेक्शन है। क्लियर? चलो next, what are different type of supply covered under scope of supply. तो देखिए GST के अंदर सॉरी सप्लाई कितने टाइप की है, किस या किस किस को आप सप्लाई में कंसिडर करोगे। Supplies made with consideration, supplies made without consideration, both the above, none of the above. सही आंसर क्या होगा? बोथ द अबव, सी। देखो अब डिस्कस कर लेते हैं, सही आंसर सी है, मैंने बता दिया। देखो GST के अंदर नॉर्मली तो अगर आपकी जो सप्लाई है वो विथ कंसिडरेशन है तो ही उस पर GST लगना है, लेकिन कुछ केसेस में यह बोला गया है कि अगर सप्लाई आपकी विदाउट कंसिडरेशन है, बिना प्रतिफल के है, फिर भी हम उसको सप्लाई के अंदर कवर करेंगे और उस पर GST लगाएंगे। ऐसी चीजों को एक शेड्यूल के अंदर दिया गया है और उस शेड्यूल का नाम क्या है? शेड्यूल वन। तो शेड्यूल वन किसकी बात करता है? ऐसी सप्लाई जो विदाउट कंसिडरेशन है फिर भी उनको सप्लाई माना जाएगा, जिसके अंदर आपका अगर याद हो हमने क्लास में भी डिस्कस किया था permanent transfer of business asset, जिसके अंदर आपने उसकी आईटीसी ले रखी है, ठीक है। फिर आप रिलेटेड पर्सन को अगर सप्लाई कर रहे हो बिजनेस के लिए, भले उस पर कंसिडरेशन नहीं है लेकिन उसको भी हम क्या मानेंगे? सप्लाई मानेंगे। Principal to agent, agent to principal वाली सप्लाई हो गई, ठीक है ना। और इंपोर्ट ऑफ सर्विस हो गया फ्रॉम रिलेटेड पर्सन, वो भी अगर विदाउट कंसिडरेशन है for the purpose of business तो वो भी विदाउट कंसिडरेशन भी सप्लाई के अंदर शामिल होगा। और ये चीजें कहाँ दी गई हैं? शेड्यूल वन के अंदर। तो ध्यान रखना ये भी आप एक चीज कि शेड्यूल वन के अंदर आपको कौन सी चीजें दी गई हैं, ऐसी चीजें जिन्हें सप्लाई माना जाएगा भले वो बिना प्रतिफल के हैं, फ्री में है, विदाउट कंसिडरेशन है, ठीक है ना। चलिए next, what is the statute of lottery as an actionable claim under GST law? Treated as goods, treated as service, treated as goods but not uh, but out uh, out of scope of supply, treated as goods and remain within scope of supply. तो देखो है तो गुड्स, गुड्स की डेफिनेशन के अंदर हमने देखा था कि गुड्स की डेफिनेशन कौन से सेक्शन में दी गई है, बताएंगे आप लोग। गुड्स की डेफिनेशन किस सेक्शन में दी गई है? Section two five two sub section sorry two clause fifty two, ठीक है। अब इसके अंदर गुड्स में क्या बोला गया है कि गुड्स का मतलब क्या? मूवेबल प्रॉपर्टी। गुड्स का मतलब क्या? मूवेबल प्रॉपर्टी। बट कुछ चीजों को इसमें स्पेसिफिकली शामिल किया गया है और कुछ चीजों को हटाया गया है। हटाया किनको गया है? Movable property other than securities and money, sorry other than money and securities. तो जो पैसा है और जो शेयर्स वगैरह होते हैं, सिक्योरिटीज का मतलब यहाँ सुरक्षा नहीं है, यहाँ पे शेयर्स, स्टॉक, डिबेंचर ये हैं। तो मनी और सिक्योरिटी को गुड्स से बाहर किया गया है, लेकिन इंक्लूड किसको गया है, कि, किसको किया गया है, इंक्लूड किसको किया गया है आपको, शामिल किसके गुड्स के अंदर, इंक्लूड एक तो एक्शनेबल क्लेम, एक्शनेबल क्लेम, और दूसरा किसको शामिल किया गया है? ग्रोइंग क्रॉप्स, फसल, ठीक है ना। तो देखो एक्शनेबल क्लेम को गुड्स में शामिल किया गया है, क्लियर हो गया। लेकिन बाद में इसको, इसके बारे में यह बताया गया है कि एक्शनेबल क्लेम में हम GST केवल किस पर लगाएंगे? लॉटरी पर ही लगाएंगे, लॉटरी गैम्बलिंग पर ही हम GST लगाएंगे, बाकी चीजों को उन्होंने जीएस गुड्स से बाहर कर दिया है, ठीक है ना, GST से बाहर कर दिया है। तो लॉटरी जो है वो क्या है? गुड्स है GST के अंदर, और कौन सा गुड्स है GST के, जिसके अंदर GST लगेगा। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? D, treated as goods and remain within scope of supply. Clear? चलो next, an exempt supply includes, exempt supply में किसको किसको शामिल किया जाता है? सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज और both with attract nil rate of tax, non taxable supply, supply of goods और सर्विसेज और both which are wholly exempt. तो देखिए जो एग्जेम्प्ट सप्लाई की डेफिनेशन दी गई है GST के अंदर, उसमें चाहे वो नील रेटेड हो, चाहे वो नॉन टैक्सेबल हो, या वो क्या हो, उसको स्पेसिफिकली सरकार ने एग्जेम्प्ट कर रखा हो, तीनों चीजों को एग्जेम्प्ट सप्लाई के अंदर शामिल किया जाता है, ठीक है ना। एग्जेम्प्ट सप्लाई में नील रेटेड भी शामिल होगा आपका, नॉन टैक्सेबल सप्लाई भी शामिल होगा, और जिसको एग्जेम्प्ट किया गया है वो तो शामिल होगा ही। तो ये तीनों ही एग्जेम्प्ट सप्लाई के पार्ट होंगे, ठीक है ना। तो सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? D, all of the above. Next question है आपका, what is the statute of money and securities under GST law? GST के अंदर मनी एंड सिक्योरिटीज को क्या माना गया है? तो देखो मनी एंड सिक्योरिटीज में आप याद करो, चाहे गुड्स की डेफिनेशन हो तो उसमें भी स्पेसिफिकली एक्सक्लूड किया गया था, हटाया गया था मनी एंड सिक्योरिटीज को, और सर्विसेज से भी बाहर किया गया था। तो मनी एंड सिक्योरिटी, सिक्योरिटीज मतलब जो पैसा है और जो आपके शेयर सिक्योरिटी, शेयर्स वगैरह हैं, डिबेंचर वगैरह हैं, ये ना तो गुड्स हैं ना तो सर्विस हैं, इसीलिए इन पर GST नहीं लगता है, ठीक है ना। तो मनी एंड सिक्योरिटीज ना तो गुड्स है ना तो सर्विस है। गुड्स सर्विस नहीं, status is not clear, treated neither as goods nor as service, ना ही गुड्स माना जाता है ना ही सर्विस माना जाता है, है ना। तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा?
ना तो ये गुड्स है, ना तो ये सर्विस है, ना तो ये माल है, ना तो ये सेवा है। मनी एंड सिक्योरिटीज क्लियर हुआ? मनी एंड सिक्योरिटीज के बारे में सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। अगला, Ajay let out land for tenancy for a period of three years to Mohan, such tenancy shall be classified as. Land किराए पर दी गई, बता बो, बोला गया कि ये क्या है, गुड्स, सप्लाई ऑफ गुड्स है, सप्लाई ऑफ सर्विस है ना, या दोनों है। तो देखिए GST के अंदर वैसे तो लैंड की सेल को GST, लैंड को गुड्स माना ही नहीं जाता, ना गुड्स माना जाता ना सर्विस माना जाता। तो लैंड की अगर आप सेल खरीद बिक्री करते हो तो उस पर GST नहीं है। लेकिन अगर आप लैंड किराए से देते हो विदाउट ट्रांसफरिंग टाइटल, मतलब आप उसका स्वामित्व हस्तांतरित नहीं करते हो, बस लैंड को किसी को यूज करने के लिए दे देते हो कि है तो मेरी ही लैंड बट मैंने किसी को दे दिया, चलो पार्किंग बना लो, आप यूज करो, मुझे किराया दे देना, है ना। तो अगर इस तरह से आप लैंड किराए पर दे रहे हो किसी को, तो वो, वो उस किराए को सप्लाई माना जाएगा और उसके बारे में स्पेसिफिकली बताया गया है कि उसको किस टाइप की सप्लाई माना जाएगा, है ना। और उसके लिए कौन सा शेड्यूल है GST के अंदर, बताएगा कोई? शेड्यूल टू। शेड्यूल टू क्या बात करता है GST के अंदर? स्पेसिफिकली कुछ गुड्स और सर्विसेज को, कुछ ट्रांजेक्शन्स को बताता है कि इस चीज को हम गुड्स मानेंगे और इस चीज को हम सर्विस मानेंगे। उसी, इसी शेड्यूल टू के अंदर दिया गया है कि अगर आप प्रॉपर्टी को, प्रॉपर्टी का राइट्स ट्रांसफर कर रहे हो, अधिकार दे रहे हो किसी को विदाउट ट्रांसफरिंग टाइटल, बिना स्वामित्व के ट्रांसफर के, तो उसको हम सर्विस मानेंगे। तो अगर आप किराए से दे रहे हो, मतलब आप अधिकार तो दे रहे हो किसी को यूज करने का, लेकिन किराए से देने का मतलब ये नहीं कि आप उसका स्वामित्व भी हस्तांतरित कर रहे हो, टाइटल भी हस्तांतरित कर रहे हो, ट्रांसफर कर रहे हो। तो अगर आप टाइटल ट्रांसफर कर, नहीं कर रहे हो, जस्ट यूज करने के लिए दे रहे हो किराए से, तो वो आपका क्या है, सप्लाई ऑफ सर्विस माना जाएगा। सही आंसर क्या हो जाएगा? B, B for bat. Next, a dash supply comprising of two or more supplies shall be treated as supply of that particular supply that attract highest rate of tax। कहने का मतलब है कि अगर दो या दो से अधिक सप्लाई को इकट्ठा करके बेचा जा रहा है, इकट्ठा सप्लाई की जा रही है और उसमें से टैक्स कौन सा लगाया जा रहा है, हाईएस्ट रेट वाला, तो ये किस टाइप की सप्लाई है? तो देखो ये मिक्स्ड सप्लाई है। सही आंसर आपका क्या होगा? बी, मिक्स्ड सप्लाई। अब मिक्स्ड सप्लाई पढ़ रहे हैं तो कंपोजिट भी पढ़ना ही पड़ेगा। तो देखो दो तरह की आपकी ये सप्लाई होती हैं जहां पर आप मिक्स करके चीजों को बेचते हो, एक कंपोजिट सप्लाई, दूसरा Mixed supply. Composite supply का क्या होता है कि ये नेचुरली बंडल्ड होती हैं, मतलब नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस के अंदर उन सप्लाई को इकट्ठा ही बेचा जाता है। तो अगर ऐसा, ऐसी कोई सप्लाई है जो सामान्य बिजनेस दशाओं में उनको उसी तरह से सेल किया जाता है, उसे हम कंपोजिट सप्लाई बोल देते हैं। उदाहरण के लिए जब आप लैपटॉप खरीदने जाते हो तो लैपटॉप बैग आप, लैपटॉप बैग आपको मिलता ही है, है ना। तो वो क्या है, एक नॉर्मल बिजनेस प्रैक्टिस चल रही है कि लैपटॉप के साथ लैपटॉप बैग दिया जाएगा। तो इस टाइप की सप्लाई को हम क्या बोल देते हैं, कंपोजिट सप्लाई बोल देते हैं। उदाहरण के लिए आप होटल में रुकने जाते हो, स्टे करते हो, तो जनरली होटल्स के साथ क्या होता है कि वो आपको लॉन्ड्री सर्विस दे देते हैं या आपको उस पर ब्रेकफास्ट इंक्लूड रहता है। तो ये क्या है, एक नॉर्मल बिजनेस प्रैक्टिस है कि हाँ होटल्स के अंदर ऐसा चलता है। तो इसको हम क्या बोल देते हैं, एक कंपोजिट सप्लाई बोल देते हैं। ठीक है, अब कंपोजिट सप्लाई समझ में आ गया आपको। कंपोजिट सप्लाई के अंदर रेट क्या लगेगा, तो रेट यहां पर कोई कम ज्यादा वाला नहीं है, जो आपकी मुख्य सप्लाई है, प्रिंसिपल सप्लाई है, है ना, कौन सी है जो आपकी प्रिंसिपल सप्लाई है, मुख्य सप्लाई है। जैसे लैपटॉप के साथ बैग दिया जा रहा है तो मुख्य सप्लाई क्या है, लैपटॉप है, तो जो रेट लैपटॉप पे लगेगा वही बैग पर भी लग जाएगा, मतलब होल सप्लाई को पर एक रेट लगेगा। होटल्स के साथ है, रूम आप किराए से ले रहे हो, आपको ब्रेकफास्ट कॉम्प्लीमेंट्री मिल रहा है, तो ये क्या है, यहाँ पर मेन सप्लाई आपकी क्या है, क्या वहां पर ब्रेकफास्ट के लिए रूम में रुकने गए हो? नहीं, रूम में रुक रहे हो इसलिए ब्रेकफास्ट मिल रहा है। तो मेन सप्लाई क्या होगी आपकी, रूम पर रुकना। तो जो उनके सॉरी रेंट पर जो GST का रेट होगा वही आपके ओवरऑल पूरी सर्विस पर लगेगा। तो ये हो गया कंपोजिट सप्लाई। कंपोजिट सप्लाई पे रेट कौन सा होता है, प्रिंसिपल आइटम वाला रेट होता है, ठीक है ना। चलो, मिक्स्ड सप्लाई के केस में ऐसा नहीं है। मिक्स्ड सप्लाई का मतलब है कि वो नेचुरली बंडल्ड नहीं है, आप अपने बिजनेस के हिसाब से क्या कर रहे हो, अलग-अलग आइटम्स को इकट्ठा करके बेच रहे हो, तो इसको हम मिक्स्ड सप्लाई कह देते हैं। उदाहरण के लिए सपोज करिए कि <clears throat> दिवाली के गिफ्ट के लिए तो मिठाइयां, चॉकलेट्स, कुछ गिफ्ट, इनको इकट्ठा करके बेचा जा रहा है, जबकि ये नॉर्मल प्रैक्टिस नहीं है। आपको मिठाइयां अलग से बिकती हैं, चॉकलेट अलग से बिकते हैं, गिफ्ट अलग से बिकते हैं, नॉर्मली तो ऐसा होता है, लेकिन चलो उनको इकट्ठा करके बेचा जा रहा है। तो इस टाइप की सप्लाई को हम क्या बोलेंगे, मिक्स्ड सप्लाई बोलेंगे, जो नेचुरली बंडल नहीं है। और इस केस में रेट क्या लगेगा, जो हाईएस्ट टैक्स रेट होगा जिस आइटम का, वो वाला रेट सभी सप्लाई पर लग जाएगा। ऐसे ही सपोज करिए एक शॉप कपड़े की दुकान है, है ना, वहां पर जीन्स अलग से भी मिलता है, शर्ट अलग से मिलता है, टी शर्ट अलग से मिलता है, बेल्ट अलग से मिलता है, ठीक है, वॉलेट अलग से मिलता है। लेकिन उस दुकान ने एक स्कीम निकाली कि भाई हम कॉम्बो बना रहे हैं जिसके अंदर हम shirt, pant, T shirt, belt और वॉलेट सब इकट्ठा करके इतने रुपए में हम बेच रहे हैं। तो यहाँ पर क्या है, ये नेचुरली बंडल नहीं है, सबको अलग अलग इकट्ठा किया गया है और एक सप्लाई बना करके दिया जा रहा है, तो उस केस में क्या होगा, इसको हम मिक्स सप्लाई कहेंगे और इसमें से सभी आइटम्स में से जिस आइटम का रेट सबसे ज्यादा होगा वो वाला रेट सभी पे लग जाएगा। जैसे सपोज करिए पैंट पर है 18% GST, मान लीजिए मैं एग्जांपल के लिए दे रहा हूं, शर्ट पे मान लीजिए 12% है, ठीक है, बेल्ट पर है 5%। अगर इन तीनों को इकट्ठा करके बेचा जा रहा है तो सभी आइटम्स पर एक ही रेट लगेगा, वो है क्या, पैंट का रेट 18%। क्लियर है? तो कंपोजिट सप्लाई में प्रिंसिपल आइटम वाला रेट लगता है और मिक्स्ड सप्लाई के अंदर कौन सा रेट लगता है आपका, जो हाईएस्ट है। ठीक है, चलो तो आपका ये हो गया कंपोजिट और मिक्स्ड सप्लाई, आंसर मैंने बता दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, Messrs X Limited, a dealer, offer combo packs of shirt, watch, wallet, book, and they are bundled as a kit, and this kit is supplied for a single price as a mixed supply. Tax rate of shirt, watch, wallet and uh, दिया हुआ है 12%, 18%, 5% nil respectively. The mixed supply will be taxed. पिछले क्वेश्चन में हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया। मिक्स्ड सप्लाई है तो जो आपका हाईएस्ट वाला रेट होगा वो लगेगा, ठीक है ना। तो हाईएस्ट रेट का क्या है यहाँ पर 18%, तो पूरी सप्लाई पर रेट कितना लग जाएगा 18% का। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन आपका, A five-star hotel provides 4 days and 3 nights package with breakfast. This is supply. तो देखो फाइव स्टार होटल है, है ना, जो पैकेज दे रहा है उसमें स्टे के साथ में ब्रेकफास्ट भी दे रहा है, तो क्या है ये नेचुरल नॉर्मल बिजनेस प्रैक्टिस है, है ना, नेचुरली बंडल्ड है, तो ये क्या है आपकी कंपोजिट सप्लाई है। सही आंसर क्या होगा आपका ए होगा। Next, who will notify the rate of tax to be levied under CGST Act? ठीक है, तो GST का रेट कौन नोटिफाई करता है, तो गवर्नमेंट नोटिफाई करती है, but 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 GST council के रिकमेंडेशन के साथ, है ना। तो सही आंसर क्या होगा आपका, central government, state government, GST council, central government as per recommendation of the GST council. सही आंसर आपका क्या हो जाएगा डी। ठीक है ना, सीजीएसटी के अंदर रेट सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करेगी, बट बट GST काउंसिल के रिकमेंडेशन के साथ। अगर GST काउंसिल रिकमेंडेशन नहीं देगी तो सेंट्रल गवर्नमेंट रेट चेंज नहीं कर सकती है। Next, which of the following taxes will be levied on import? Import पर कौन सा टैक्स लगता है, सीजीएसटी, एसजीएसटी, आईजीएसटी। तो सही आंसर है सी, आईजीएसटी। इंपोर्ट को इंटर स्टेट सप्लाई माना जाता है, इसलिए यहाँ पर आईजीएसटी लगता है। Next, which of the following is not included in aggregate turnover? तो देखो GST के अंदर जब हम एग्रीगेट टर्नओवर की बात करते हैं, वो चाहे किसी पर्पज से हो, कैसे, जैसे रजिस्ट्रेशन के लिए हम 20 लाख या 40 लाख की लिमिट देखते हैं, है ना, या कंपोजिट सप्लाई हो गया। तो जो एग्रीगेट टर्नओवर होता है या एनुअल रिटर्न की लिमिट हो गई या रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट GSTR 9C की लिमिट हो गई, इन सब के लिए जो एग्रीगेट टर्नओवर है वो कैसे देखा जाता है? तो एक तो पैन बेसिस पर देखा जाता है पूरे इंडिया का, और दूसरा जितनी भी आउटवर्ड सप्लाई होंगी उन सभी को एग्रीगेट टर्नओवर में माना जाएगा। जितनी भी क्या होंगी, आउटवर्ड सप्लाई होंगी, सारी की सारी आउटवर्ड को शामिल कर दिया जाएगा, चाहे वो एग्जम्प्ट हो, चाहे वो नील हो, चाहे वो नॉन GST सप्लाई हो, सभी, चाहे वो टैक्सेबल हो, चाहे वो नील हो, चाहे वो जीरो रेटेड हो, सभी आउटवर्ड को शामिल किया जाएगा और किसी भी इनवर्ड सप्लाई को टच नहीं किया जाएगा, छुआ नहीं जाएगा। तो ध्यान रखना, सारी आउटवर्ड, नील, एग्जम्प्ट, जीरो कोई भी हो, सबको शामिल किया जाएगा एग्रीगेट टर्नओवर कैलकुलेशन के लिए, बट किसी भी इनवर्ड सप्लाई को टच नहीं किया जाएगा, है ना। तो देख लो, नॉट इंक्लूडेड पूछा है, exempt supply of goods और सर्विसेज और बोथ, इनको शामिल किया जाता है। एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स और सर्विसेज और बोथ, इसको भी शामिल किया जाता है। Inter state supply of goods और सर्विसेज और बोथ, इसको भी शामिल किया जाता है। वैल्यू ऑफ इनवर्ड सप्लाई, तो हमने कहा था इनवर्ड को हम टच नहीं करेंगे, तो इनवर्ड सप्लाई को हम एग्रीगेट टर्नओवर कैलकुलेशन में आ, शामिल नहीं करते हैं। सही आंसर आपका क्या होगा, डी, है ना। चलिए, which of the following shall not be included in value of supply? Value of supply में किसको शामिल नहीं किया जाता है? तो वैल्यू ऑफ सप्लाई की बात सबसे पहले तो आप बताओ कौन से सेक्शन के अंदर होती है, है ना। मैंने बोला था ना मैं आपको क्वेश्चंस तो कराऊंगा ही, साथ में उसके साथ उसके साथ में कुछ और इंपॉर्टेंट चीजें बताते हुए चलूंगा। तो देखो, वैल्यू ऑफ सप्लाई की बात GST के अंदर होती है, कहाँ? सेक्शन 15 के अंदर। क्लियर हुआ? अब सेक्शन 15 के अंदर जब वैल्यूएशन किया जाता है तो कुछ चीजों को शामिल और कुछ चीजों को हटाया जाता है। तो उस पर स्पेसिफिकली लिखा गया है कि अगर कोई भी GST से GST एक्ट के अंदर कोई भी टैक्स पे किया गया है तो उसको हम वैल्यू ऑफ सप्लाई में शामिल नहीं करते हैं, हटा देते हैं। ठीक है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? GST. इंटरेस्ट को शामिल किया जाता है, लेट फीस को भी किया जाता है, कमीशन को भी किया जाता है, बट GST को शामिल नहीं किया जाता, चाहे वो सीजीएसटी हो, एसजीएसटी हो, आईजीएसटी हो या सेस हो, किसी को भी वैल्यू ऑफ सप्लाई के अंदर शामिल नहीं किया जाता है। तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? ए। ठीक है, next, the value of supply, the value of supply should include वैल्यू ऑफ सप्लाई में किसको किसको शामिल किया जाता है। Any non GST taxes, duties, cess, fees charge separately by supplier. Non GST है ना, हाँ बिल्कुल इसको शामिल किया जाता है। इंटरेस्ट, लेट फीस और penalty for delay payment of, of any consideration for any supply. बिल्कुल अगर आपने जिसको माल बेचा है वो देरी से पेमेंट कर रहा है तो आप इंटरेस्ट चार्ज कर रहे हो उससे या लेट फीस चार्ज कर रहे हो, उसको भी वैल्यू ऑफ सप्लाई में शामिल किया जाता है। Subsidies directly linked to the price except subsidies provided by the central और स्टेट गवर्नमेंट। बिल्कुल अगर कोई सब्सिडी है, है ना, तो उसको भी वैल्यू ऑफ सप्लाई में शामिल किया जाता है, लेकिन अगर वो सब्सिडी केंद्र सरकार या राज्य सरकार द्वारा दी जा रही है तो उसको वैल्यू ऑफ सप्लाई के अंदर शामिल नहीं किया जाता है। ठीक है, तो आपका सही आंसर यहाँ क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव, इन सभी को वैल्यू ऑफ सप्लाई के अंदर शामिल किया जाता है। सही आंसर क्या हो जाएगा, डी। ठीक है, सब्सिडी का मैंने बता दिया, केंद्र और राज्य सरकार की सब्सिडी को नहीं शामिल किया जाता। बाकी अगर, अगर कोई और ऑर्गेनाइजेशन या कोई व्यक्ति सब्सिडी दे रहा है तो उसमें उसको वैल्यू ऑफ सप्लाई के अंदर शामिल किया जाता है। ठीक है, चलिए next, value of supply under section 15(1 is, क्या है वैल्यू ऑफ सप्लाई हम किसे बोलते हैं, तो टीवी को बोलते हैं ना, ट्रांजैक्शन वैल्यू को हम वैल्यू ऑफ सप्लाई बोलते हैं एज पर सेक्शन 15(1 जो वैल्यूएशन के बारे में बात करता है। ठीक है, wholesale price, market value, maximum retail price, transaction value. सही आंसर क्या है आपका, डी, ट्रांजैक्शन वैल्यू। ठीक है, next, Rule 30 of CGST rules inter alia provides value of supply of goods or services are both based on the cost shall be dash percentage, uh, percentage of cost of production or manufacture or the cost of acquisition of such goods or the cost of provision of such service। कहने का मतलब ये है, यहाँ पर रूल 30 और 31 की बात हो रही है, 31 की नहीं 30 की हो रही है। तो देखो रूल 30 क्या, 30 और 31 क्या बोलते हैं कि अगर जो ऊपर के मेथड्स दी गई है वैल्यूएशन की, अगर उस किसी मेथड से वैल्यूएशन नहीं हो पा रहा है, किसी रूल से वैल्यूएशन नहीं हो पा रहा है, तो अंतिम रास्ता क्या है, रूल 30 31 लगा दो। 31 तो एनी अदर मेथड्स की बात करता है, रूल 30 बात करता है कॉस्ट की बात, कॉस्ट बेस्ड वैल्यूएशन की बात करता है कि भाई अगर आपको कहीं से नहीं समझ में आ रहा है कि वैल्यूएशन किस तरह से किया जाए, तो एक चीज है, आपको लागत तो पता होगी कि आपने कोई पर्टिकुलर गुड्स कितने में बनाया है या सर्विस को रेंडर करने में, सर्विस देने के लिए आपको कितनी कॉस्ट आई है, तो उस कॉस्ट का 110% करके वैल्यूएशन कर दो, बात खत्म, है ना। 100 रुपए की अगर आपने कॉस्ट आई है तो गुड्स की वैल्यू 110 बना दो, बता दो हमें, 110% कर दो, उसी को हम वैल्यूएशन मान लेंगे एज पर रूल थर्टी, ठीक है ना। तो कितने परसेंट? एक सौ दस परसेंट। सही आंसर क्या होगा आपका? सी। अगला क्वेश्चन है आपका, which of the following person are not liable for registration? GST के अंदर कौन से व्यक्ति हैं जिनको रजिस्ट्रेशन की आवश्यकता नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति पंजीकरण के लिए उत्तरदायी नहीं है? तो देखो, any person engaged exclusively in supplying services wholly exempt from tax, casual taxable person, both A and B, none of the above. तो देखो कैजुअल टैक्सेबल पर्सन दिख गया ना, इसको तो पांच दिन पहले रजिस्ट्रेशन दिला दिया जाता है, याद है क्या? कैजुअल टैक्सेबल पर्सन और नॉन रेसिडेंट टैक्सेबल पर्सन, इन दोनों को अगर इंडिया के अंदर अब बिजनेस करना है, कैजुअल टैक्सेबल पर्सन को भी बिजनेस करना है तो पांच दिन पहले एडवांस में रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है, है ना। लेकिन अगर आप एक्सक्लूसिवली एग्जाम सप्लाई कर रहे हो तो आपको GST की रजिस्ट्रेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है, है ना। अगर आपका पूरा का पूरा काम एग्जाम्प्ट वाला है, सपोज आप केवल डीजल पेट्रोल बेचते हो और कुछ भी टैक्सेबल आइटम नहीं बेचते हो तो आपको GST नहीं लेना है, ठीक है ना। अगर आप प्योरली एग्जाम सप्लाई कर रहे हो तो, तो आपका सही आंसर क्या होगा? A. Next, within how many days, within how many days a person should apply for registration? तो देखिए, जब भी आप GST रजिस्ट्रेशन के लिए लाइबल होते हो वहां से तीस दिन के अंदर आपको GST के लिए एप्लीकेशन देना पड़ता है। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? बी, है ना। मान लीजिए आपको चालीस लाख का टर्नओवर क्रॉस हो गया, तो जहां से जिस दिन से आपका चालीस लाख का टर्नओवर क्रॉस हुआ वहां से तीस दिन के अंदर आपको GST के लिए एप्लीकेशन देना पड़ेगा, ठीक है। सही आंसर क्या हो जाएगा? बी। नेक्स्ट है, which of the following items are debited to electronic credit ledger? क्या होता है भाई इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर? तो जो भी आप टैक्स वगैरह पे करते हो, है ना, उसको GST एंड GST पोर्टल के अंदर एक लेजर के अंदर क्रेडिट कर दिया जाता है, सॉरी डेबिट क्रेडिट कर दिया जाता है, आप जमा कर रहे हो, ठीक है ना। और उस लेजर का क्या नाम है? इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर, ठीक है ना। तो चाहे वो आउटपुट टैक्स हो, इंटरेस्ट, पेनाल्टी, सभी को कहाँ डेबिट करता किया जाता है? इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर के अंदर। एक second, sorry sorry electronic credit ledger है ना, तो इसके अंदर इंटरेस्ट पेनाल्टी को नहीं ध्यान रखना, इंटरेस्ट पेनाल्टी तो कैश लेजर के अंदर जाएंगे, ध्यान रखना, सॉरी कैश लेजर। केवल आउटपुट टैक्स को आप क्रेडिट लेजर के अंदर लेके जा सकते हो। तो सही आंसर क्या होगा, ए, है ना। केवल टैक्स कंपोनेंट को आप क्रेडिट लेजर के थ्रू एडजस्ट कर सकते हो, क्रेडिट लेजर के अंदर आईटीसी जाता है ना, मैं कंफ्यूज हो गया था क्रेडिट में। बाकी इंटरेस्ट और पेनाल्टी को किसके थ्रू पे किया जा सकता है, केवल कैश लेजर के थ्रू, है ना। तो ध्यान रखना, यहाँ पर क्या होगा आपका सही आंसर ए होगा, आउटपुट टैक्स, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, What does N stand for in S, uh, sorry, HSN? तो GST के अंदर आपका HSN code होता है, हर आइटम का एक स्पेसिफिक कोड होता है। बेसिकली वो कस्टम से लाया गया है, कस्टम एक्ट के अंदर भी आपका हर आइटम का एक स्पेसिफिक कोड होता है जिसे हम हार्मोनाइज सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर बोलते हैं, है ना। तो इसमें एन का मतलब क्या होता है, नॉमेनक्लेचर। पूरा इसका क्या होता है, हार्मोनाइज्ड सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर, है ना। ये होता है आपका एचएसएन का पूरा नाम। तो यहाँ पर एन का मतलब क्या है, नॉमेनक्लेचर सी। सही आंसर आपका क्या हो जाएगा, सी, है ना। हर गुड्स का एक स्पेसिफिक कोड होता है। Next, which form is furnished for submission of details of outward supply under section 37? तो आउटवर्ड सप्लाई के लिए कौन सा फॉर्म होता है, GSTR 1, ठीक है। चलिए, तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा, ए। GSTR 2 क्या होता है, बेसिकली 2 आया ही नहीं, इसके जगह आते हैं 2A और 2B। यहाँ पर क्या होता है, ऑटो पॉपुलेटेड डेटा होता है इनपुट टैक्स क्रेडिट का। 3B पहले GST के अंदर 3 मेन रिटर्न होना था लेकिन आज तक नहीं आ पाया, इसके अंदर 3B आया और 3B को ही अब मेन रिटर्न बना दिया गया, जिसके अंदर आपका आउटवर्ड सप्लाई की डिटेल होती है, इनपुट टैक्स क्रेडिट की डिटेल होती है, और इसके बाद उसका उसी के थ्रू आप पेमेंट करते हो। तो ये आपका क्या हो गया, GSTR 3। GSTR 5 किसके लिए होता है भाई, तो ये नॉन रेसिडेंट के लिए होता है, उनको GSTR 5 फाइल करना पड़ता है ना। हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा, A. Next, composition composition tax payer is required to file monthly statement in form. तो जो कंपोजिशन डीलर होते हैं, है ना, कौन कंपोजिशन में जा सकता है भाई, तो जिनका 1.5 सीआर या कुछ स्टेट में 75 लाख का टर्नओवर हो, सर्विस के केस में ये लिमिट 50 लाख की है, तो ये लोग कंपोजिशन के अंदर जा सकते हैं, जहां पर क्या होता है आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट तो नहीं मिलती, लेकिन आपको एक फिक्स्ड परसेंटेज का टैक्स पे करके बाकी चीजों से झंझट मिल जाती है। इनको मंथली एक स्टेटमेंट फाइल करना होता है, वो क्या है, सीएमपी जीरो एट, ठीक है ना, सीएमपी जीरो एट। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, डी। अच्छा, इनको एक एनुअल रिटर्न भी फाइल करना पड़ता है, किस फॉर्म में, जीएसटीआर फोर के फॉर्म में, है ना। चलिए, अच्छा प्लीज कंफ्यूज मत होना, कुछ जगह हो सकता है आप गूगल करो कि कंपोजिशन टैक्स पेयर का GST रिटर्न कौन सा है क्वार्टरली, तो वो आपको जीएसटीआर फोर दिखाए, लेकिन वो गलत दिखा रहा है, वो पहले जीएसटीआर फोर होता था, अब सीएमपी जीरो एट है। GST, जीएसटीआर फोर अब इनके लिए केवल एक फाइल करना होता है साल में एक बार, है ना, ठीक। तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा, D. Next, the first two digit of GSTN represent. GSTN की पहली दो डिजिट क्या रिप्रेजेंट करती है? तो सबसे पहले तो बताओ जीएसटीएन में टोटल कितने डिजिट होते हैं, पंद्रह डिजिट होते हैं, है ना। ये जो पंद्रह डिजिट में से जो पहले दो होते हैं वो किसके लिए होते हैं, स्टेट कोड के लिए होते हैं। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, ए, स्टेट कोड के बारे में बताता है, ठीक है ना, ठीक है ना। जीएसटीएन जो होता है आपका, GST के अंदर पैन बेस्ड रजिस्ट्रेशन नंबर होता है जो हर व्यापारी को दिया जाता है, हर व्यापारी के लिए यूनिक होता है। क्लियर है? चलिए next, who is sorry who is eligible for composition scheme? Composition scheme के लिए कौन एलिजिबल है? Person whose turnover up to 40 lakhs, person whose turnover up to 1 CR, person whose turnover up to 1.5 CR, person whose turnover up to 2 CR। तो ये सही आंसर क्या है? जिसका टर्नओवर डेढ़ करोड़ तक है वो एलिजिबल है कंपोजिशन स्कीम के लिए। सही आंसर क्या हो जाएगा? सी, है ना। अब आप ये लोग ये कंफ्यूज मत करना कि सर डेढ़ करोड़ वाला एलिजिबल है तो क्या एक करोड़ वाला नहीं एलिजिबल है। ऑब्वियस सी बात है ना, अगर डेढ़ करोड़ वाला एलिजिबल है तो एक करोड़ वाला भी एलिजिबल है, है ना। लेकिन आपको क्वेश्चन का सेंस क्या है यहाँ पे, वो लिमिट पूछना चाह रहा है। लिमिट कितनी है? 1.5 सीआर। कुछ स्टेट के लिए पचहत्तर लाख है, ठीक है ना। कुछ स्टेट के लिए क्या है, 75 लाख है, कुछ स्पेसिफिक स्टेट है। और अब सर्विस के लिए भी कंपोजिशन आती है, है ना, उसकी लिमिट कितनी है? 50 लैक्स। क्लियर? <clears throat> चलो next, registration can be cancelled by the proper officer if the person registered under composition scheme has not furnished return for three consecutive tax period. अगर तीन कंसेक्यूटिव टैक्स पीरियड मतलब तीन क्वार्टर तक बंदे ने रिटर्न फाइल नहीं किया तो उसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाएगा, अगर वो कंपोजिशन स्कीम वाला है तो। सही आंसर क्या हो जाएगा? ए, ठीक है ना। और नॉर्मल वाला है तो सिक्स कंसेक्यूटिव पीरियड, ठीक है। कंपोजिशन वाला थ्री कंसेक्यूटिव पीरियड और नॉर्मल वाला six consecutive tax period. Clear है? चलो Next, in case of taxable supply of services, invoice shall be issued within a period of dash from the date of supply of service. Service के केस में आपकी जिस दिन सर्विस कंप्लीट हो रही है वहां से 30 दिन के अंदर आपको इनवॉइस इशू कर देना है। सही आंसर क्या हो जाएगा? ए। गुड्स के केस में बताएंगे आप लोग कितने दिन के अंदर इनवॉइस इशू करना रहता है। तो गुड्स को मूव करने से पहले, है ना, गुड्स की डिलीवरी देने, देने से पहले कभी, अ, देने से पहले आपको इनवॉइस इशू कर देना है, है ना। या तो पहले इशू कर दो या गुड्स को डिलीवरी देने तक इशू कर देना है गुड्स के केस में। सर्विस के केस में आप 30 दिन के अंदर इनवॉइस इशू कर सकते हो, ठीक है। चलो नेक्स्ट है, in case of supply of goods by a composition dealer the registered person shall issue. तो देखो कंपोजिशन के केस में नॉर्मली तो टैक्स इनवॉइस इशू की जाती है, लेकिन अगर कंपोजिशन डीलर है तो वो सीजीएसटी एसजीएसटी लगा नहीं सकता, तो वो क्या इशू करेगा? Bill of supply. GST के अंदर अगर आप बिना GST वाला बिल इशू करना है आपको, जिसके अंदर आप सीजीएसटी एसजीएसटी आईजीएसटी चार्ज नहीं कर रहे हो, तो आप क्या इशू करोगे? बिल ऑफ सप्लाई, है ना। तो सही आंसर क्या होगा, क्या हो जाएगा? B, bill of supply. Next, which input tax credit can not be claimed against which output tax liability. तो देखो इनपुट टैक्स क्रेडिट के भी कुछ रूल्स हैं। रूल्स ये हैं कि आईजीएसटी तो सबसे अच्छा बंदा है, इसका यूज आप चाहे सीजीएसटी आईजीएसटी के लिए करो, खुद के लिए करो, चाहे सीजीएसटी के लिए करो, चाहे एसजीएसटी के लिए करो, इसको कोई दिक्कत नहीं है, है ना। लेकिन अगर सीजीएसटी है तो सीजीएसटी बोलता है कि या तो मुझे सीजीएसटी के लिए कर लो, खुद से प्यार करूंगा, या तो आईजीएसटी के लिए कर लो, आईजीएसटी से प्यार करूंगा। एसजीएसटी भाई वही बोलता है कि भाई सीजीएसटी मुझको नहीं दे रहा ना, मुझको क्रेडिट नहीं दे रहा, तो मैं भी सीजीएसटी को क्रेडिट नहीं दूंगा। तो एसजीएसटी का यूज या तो खुद से कर लो या तो आईजीएसटी से कर लो, है ना। तो कहने का मतलब ये है कि ये दोनों आपस में क्रेडिट एडजस्ट नहीं करते हैं। ना सीजीएसटी का यूज आप एसजीएसटी में कर सकते हो, ना एसजीएसटी का यूज आप सीजीएसटी के अंदर कर सकते हो। क्लियर हुआ? चलो, तो कौन सी इनपुट टैक्स क्रेडिट का है? आईजीएसटी का आप एसजीएसटी से कर सकते हो, सीजीएसटी का आईजीएसटी से कर सकते हो, एस का आई से कर सकते हो, बट सीजीएसटी का एसजीएसटी से नहीं कर सकते हो। सही आंसर क्या हो जाएगा? डी। क्लियर है? चलो next, interest is payable on, interest किस पर पे किया जाता है? बिलेटेड पेमेंट ऑफ टैक्स, अगर आप टैक्स पे देरी से भुगतान कर रहे हो। अनड्यू या excess claim of input tax credit, अगर आप excess input tax credit claim कर रहे हो तो भी आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। अगर आप अनड्यू या excess reduction in output liability कर रहे हो, मतलब गलत तरीके से आप अपना टैक्स कम कर रहे हो, तब भी आपको, तो भी आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? D, all of the above. Clear? चलो नेक्स्ट है आपका Which of the following are not required to file, uh, file the annual return? Annual return मतलब annual return का फॉर्म कौन सा होता है? GSTR 9। GSTR 9 file करने की जरूरत किसको नहीं होती है? Input service distributor, casual taxable person, non resident tax payer या ऑल ऑफ द अबव। तो इनमें से किसी को भी जीएसटीआर 9 फाइल करने की जरूरत नहीं होती है। सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? डी। और नॉर्मल टैक्स पेयर को जीएसटीआर 9 फाइल करना पड़ता है। आप बता सकते हैं क्या जीएसटीआर फाइल करने की लिमिट क्या है? सो इसकी लिमिट है आपकी 2 करोड़। ठीक है, चलो next, who can not opt for composition scheme? Composition scheme कौन नहीं ले सकता है? A person making interstate supply, manufacturer of tobacco products, a casual taxable person, all of the above. तो देखो कंपोजिशन स्कीम इनमें से किसी को भी अवेलेबल नहीं है, है ना। तो आप अगर कंपोजिशन में हो तो आप इंटर स्टेट सप्लाई नहीं कर सकते हो, मतलब एक राज्य से दूसरे राज्य में गुड्स नहीं भेज सकते हो। अगर आप टोबैको प्रोडक्ट से रिलेटेड, रिलेटेड या कुछ और भी स्पेसिफाइड प्रोडक्ट हैं उनकी मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो तो आपको कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी। आप सीटीपी हो, कैजुअल टैक्सेबल पर्सन हो तो कैजुअल टैक्सेबल पर्सन को भी कंपोजिशन स्कीम नहीं मिलेगी। सही आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। Next, ITC will be reverse for invoice which were not paid within. तो देखो आईटीसी लेने की एक कंडीशन ये भी होती है कि आपको अपने सप्लायर को 180 दिन के अंदर अपनी उधारी पे कर देनी है। अगर आप 180 डेज के अंदर आप अपना पेमेंट नहीं करते हो सप्लायर को तो उस केस में आपको आईटीसी रिवर्स करना पड़ता है, है ना। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? बी। अब आपका देखो अगर 180 दिन में आपने पेमेंट नहीं किया तो आईटीसी आपको रिवर्स करना पड़ेगा, लेकिन अगर आप 180 दिन बाद पेमेंट कर देते हो तो जब भी पेमेंट करोगे तो आपको आईटीसी अलाउ हो जाएगा, मिल जाएगा। ठीक है ना। चलिए next, ABC Limited, a manufacturer, has got itself registered in Delhi on 1st of February 2023 in composition scheme. It makes a supply of XYZ Limited, uh, supply to XYZ Limited, a registered entity in Delhi. ठीक है। It is confused, uh, uh, confused in respect of to what is the uh, GST rate applicable on it under GST. तो देखो ये मैन्युफैक्चरर है और GST के अंदर जो कंपोजिशन के रेट है तो मैन्युफैक्चरिंग के केस में क्या है, 1% है। ट्रेडिंग के केस में भी 1% है और मैन्युफैक्चरिंग के केस में भी 1% का टैक्स आपको पे करना है। ये आपका रेट ऑफ टैक्स होता है। ठीक है, चलिए next, electronic credit ledger is maintained in form. तो देखो जो आपका ईसीएल होता है, इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर, जहां पे आपका आईटीसी जाकर के क्रेडिट होता है, फिर आप पेमेंट करते हो डेबिट हो जाता है, तो वो किस फॉर्म में मेंटेन किया जाता है? तो वो फॉर्म मेंटेन होता है आपका पीएमटी जीरो टू के अंदर।
इसके अंदर पीएमटी जीरो टू के अंदर। सही आंसर क्या होगा, क्या हो जाएगा आपका B. PMT zero, sorry, PMT one के अंदर आपका इलेक्ट्रॉनिक लाइबिलिटी रजिस्टर बनता है, लाइबिलिटी रजिस्टर। पीएमटी जीरो टू के अंदर आपका इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट, क्रेडिट लेजर बनता है। और पीएमटी थ्री के अंदर आप अगर रिक्रेडिट हो रहा है आपको, रिक्रेडिट अगर मान लीजिए कोई क्रेडिट आपको डेबिट कर दी गई थी लेकिन बाद में रिक्रेडिट का ऑर्डर आया, वो पीएमटी जीरो थ्री के अंदर, सॉरी पीएमटी थ्री के अंदर आता है, है ना। और पीएमटी फोर के अंदर अगर आपके इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में कोई कमी पाई गई, डिस्क्रिपेंसीज पाई गई, तो उसकी सूचना आती है पीएमटी फोर के अंदर, है ना। ये दोनों इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इलेक्ट्रॉनिक लाइबिलिटी रजिस्टर आपका पीएमटी वन के अंदर और इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर आपका पीएमटी टू के अंदर, ठीक है ना। चलिए, तो ये थे आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। इसकी पीडीएफ ऐप पर भी मैं अपलोड करवा दूंगा और ग्रुप पर भी अपलोड करवा दूंगा, वहां से आपको पीडीएफ ही मिल जाएंगे, है ना। होप आपकी पढ़ाई बहुत बढ़िया चल रही होगी। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू सो मच।